हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, मैं ममता यादव स्वागत करती हूँ आपका मेरे इस चैनल Wisdom volcano में। हमारा DSSSB का एग्ज़ाम होता है जिसमें टीजीटी के लिए सोशल साइंस का, उसमें चार सब्जेक्ट आते हैं हमारे, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी और इकोनॉमिक्स। तो जो हमारे इकोनॉमिक्स वाला पोर्शन है, I know आप कहीं ना कहीं से कुछ ना कुछ प्रिपेयर कर रहे होंगे। तो ये मेरे बीस क्वेश्चन, बीस बीस क्वेश्चन की सीरीज़ है जिसे मैं डेली अपलोड करूँगी। ये क्वेश्चन मैंने एनसीईआरटी से और जो DSSSB में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आए हैं इकोनॉमिक्स के, वहाँ से लिए हैं। I hope आपके लिए वीडियो बेनिफिशियल होगी और आपको इससे एक आइडिया मिलेगा। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से आपको पता ही है कितना आइडिया मिलता है कि किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, कि क्या हमें पढ़ना चाहिए, क्या हमें नहीं पढ़ना चाहिए। और एनसीईआरटी तो फिर इंपॉर्टेंट है ही, उसका, उसकी जगह तो कोई नहीं ले सकता। आपको पता ही है कि हमारा चाहे यूपीएससी का एग्ज़ाम हो या कोई भी स्टेट एग्ज़ाम हो, उसमें एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन आते हैं, ठीक है ना। आइए स्टार्ट करते हैं हमारे फर्स्ट क्वेश्चन से। फादर फादर ऑफ इकोनॉमिक्स किसे कहते हैं? फादर ऑफ इकोनॉमिक्स है हमारे Adam Smith. Next question is question number two, Adam Smith द्वारा लिखी गई पुस्तक का क्या नाम है? Answer is the wealth of nation 1776 में लिखी गई थी। And the second book is the theory of moral, moral sentiment, जो कि 1759 में लिखी गई थी। किसके द्वारा? एडम स्मिथ द्वारा, ठीक है। The wealth of nation 1776 और the theory of moral sentiment, sentiment 1759 किसके द्वारा लिखी गई है? एडम स्मिथ द्वारा। अ, अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कैनन ऑफ टैक्सेशन, टैक्सेशन कराधान का सिद्धांत किसने दिया था? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो कैनन ऑफ द टैक्सेशन यानी कराधान का सिद्धांत हमें दिया था एडम स्मिथ ने। Next question, question of fourth. अब ये इसके पार्ट हैं कैनन ऑफ, अ, हमारा जो इकोनॉमिक्स है कैनन ऑफ, तो इसमें है हमारा, सॉरी, इसमें देखिए कैनन ऑफ इक्वालिटी यानी कि असमानता को कम करना, कैनन ऑफ इकोनॉमी टैक्स संग्रह की लागत को कम करना, कैनन ऑफ कन्वीनियंट सुविधा का सिद्धांत, कैनन ऑफ सर्टेनिटी जो कि निश्चितता का सिद्धांत है। ये सब किसके अंदर आता है? कैनन ऑफ टैक्सेशन के अंतर्गत, ठीक है ना। तो अब मैंने इनको बता दिया किसमें क्या है। आइए देखते हैं next question, question number five, Chanakya द्वारा लिखी गई पुस्तक कौन सी है? तो चाणक्य जी ने एक ही किताब लिखी थी, the Arthashastra. Next question, question number six, Micro micro as macro terms किसने दिया था? माइक्रो एज मैक्रो टर्म्स दिया था रेगनोर फ्रिस्ट ने। किसने? फ्रिस्ट ने, जो कि नॉर्वे के हैं। Next question is question number seven, father of micro economic कौन है? फादर ऑफ माइक्रो इकोनॉमिक है एडम स्मिथ, जो कि स्कॉटलैंड में के निवासी थे। Next question, question number eight, father of macro economy, micro father of micro Adam Smith and father of macro economy is J M Keynes. ठीक है, ये कहाँ के रहने वाले थे? ये ब्रिटेन के निवासी थे। Father of macro economics J M Keynes, father of micro economics is Adam Smith, जो कि कहाँ के थे? स्कॉटलैंड के। Next question, question number nine, Keynes theory क्या है? कीन्स के इस थ्योरी के अकॉर्डिंग आंसर इज, इस थ्योरी के अकॉर्डिंग है सरकार को हस्तक्षेप अनिवार्य है, यानी कि जो भी हमारी नीतियाँ या रणनीतियाँ बनती हैं उसमें सरकार का हस्तक्षेप आवश्यक है कीन्स के अकॉर्डिंग, और सरकार को व्यय यानी कि निवेश करना होगा, जिससे क्या होगा, जिससे प्रभावी मांग बढ़ेगी और प्रोडक्शन बढ़ेगा, प्रोडक्शन बढ़ेगा तो सेल बढ़ेगी। इसी तरीके से उन्होंने कहा है सरकार का हस्तक्षेप अनिवार्य है। Next question, question number ten, the general theory of employment and the interest money book किसकी है? uh, दोनों बुकें किसकी हैं? The general theory of employment and interest money book किसकी है? ये किसके द्वारा लिखी गई है? लिखी गई है केन्स द्वारा। ठीक है, नेक्स्ट बुक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रथम वैश्विक आर्थिक मंदी कब हुई थी? प्रथम वैश्विक आर्थिक मंदी हुई थी 1873 में। Next question, question number twelve, Bharat में कौन सी योजना को महालनोबिस योजना के नाम से जाना जाता है? तो दूसरी दूसरी पंचवर्षीय योजना यानी कि जो कि हमारी दूसरी पंचवर्षीय योजना 1956 से शुरू होकर 61 में एंड हुई थी। इसको ही हम क्या कहते हैं, महालनोबिस योजना कहते हैं। इसमें जो फोकस किया गया था भारी उद्योगों पे किया गया था और इसी टाइम पे राउरकेला, भिलाई तथा दुर्गापुर स्टील प्लांट की स्थापना की गई थी। Next question, question number thirteen, nineteen eighty seven के ब्रंटलैंड रिपोर्ट ने किसके बारे में बताया है? तो ब्रंटलैंड रिपोर्ट हमारे सतत विकास से विश्व पर्यावरण और विकास आयोग ने अपनी ब्रंटलैंड रिपोर्ट हमारा साझा भविष्य प्रकाशित किया था। इसमें पोषणीयता को भी परिभाषित किया गया था। Next question, question number fourteen, eighteen thirty two में समाजवाद शब्द प्रिंट में पहली बार फ्रांसीसी पत्रिका, ऐसी कौन सी पत्रिका थी जिसमें समाजवाद सबसे पहले छपा था 1832 में? तो वो है ले ग्लोब। ठीक है, ले ग्लोब में समाजवाद शब्द सबसे पहले आया था। इसकी स्थापना कब हुई थी? आ, इसकी स्थापना यानी कि ले ग्लोब की स्थापना किसने की थी? पियरे लेरॉक्स तथा अलेक्जेंडर लाचे वार्डियर ने। ठीक है, किसने की थी? पियरे लैरोक्स तथा अलेक्जेंडर लाचे वार्डियर। ठीक है, next question question number fifteen, अदृश्य हाथ की अवधारणा किसने दी थी? अदृश्य हाथ की अवधारणा दी थी एडम स्मिथ ने। Next question question number sixteen, वर्ग भेद को समाप्त करने की मांग किसने की थी? वर्ग भेद को समाप्त करने की मांग की थी समाजवादियों ने, क्योंकि वो चाहते थे सबका विकास हो, चाहे वो गरीब हो चाहे अमीर हो, सबको एक जैसा समझा जाए। Next question question number seventeen, राष्ट्रीय परिवार नियोजन कार्यक्रम की शुरुआत कब हुई थी? राष्ट्रीय परिवार नियोजन की शुरुआत कब हुई थी? तो द आंसर इज़ सर्वप्रथम भारत में 1952 में। राष्ट्रीय परिवार नियोजन कार्यक्रम 1952 में स्टार्ट हुआ था और राष्ट्रीय परिवार नियोजन जैसे कार्यक्रम सबसे पहले भारत में ही स्टार्ट किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एटीन, वेट, हाँ, किस वर्ष भारत जनसांख्यिकी संक्रमण के दूसरे चरण में पहुंच गया था? क्वेश्चन है, किस वर्ष भारत जनसांख्यिकी संक्रमण के दूसरे चरण में पहुंच गया था? 1920 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19, जननांकीय संक्रमण सिद्धांत कब व किसने दिया था? जननांकीय संक्रमण सिद्धांत दिया था 1929 में डब्ल्यू एस थॉम्सन ने। ठीक है, किसने जननांकीय संक्रमण सिद्धांत दिया था? 1929 में डब्ल्यू एस थॉम्सन ने। Last question is question number twenty, जननांकिकी के जनक किसे कहा जाता है और क्यों? जननांकिकी का जनक फ्रैंक डब्ल्यू नोटिस्टिन को कहा जाता है और इनको इनको इसलिए जननांकिकी का जनक कहते हैं क्योंकि इन्होंने जननांकीय संक्रमण सिद्धांत को वैज्ञानिक स्वरूप दिया था। ठीक है, जननांकीय संक्रमण सिद्धांत को इन्होंने वैज्ञानिक स्वरूप दिया था, इसलिए इनको जननांकिकी का क्या कहते हैं, फादर या जनक कहते हैं। ठीक है, आ, मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care. I hope आप मेरा पूरा वीडियो देखेंगे and please I request you please like and subscribe my channel. Bye bye and take care.